दो हजार वाइस के उपचुनाओं में भाजपा की बंपर जीत हुई है गुजरातो और हिमाचल विधान सभा चुनाओं के लिए तुफानी चुनाओं प्रचार के बीज छे राज्यों की विधान सभा सीटों के उपचुनाओं के परिणाम आ गए है छे राज्यों के साथ सीटों पर हुए उपचुनाओं में भाजपा ने चार एहन सीटों पर जीत दर्द की है जिसमें से एक सीट पर भाजपा ने अपना उमीदवार वापस ले लिया था नेता के सम्मान में अब उसके बाद भी जो आकड़े आए हैं उससे साफ है कि आकड़े सत्ता पक्ष के पक्ष में हैं और जनता के पास भाजपा के अलावा कोई और आप्शन नहीं है यानि कि विपक्ष दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है अब इसी बीच मोदी सरकार को हराने के लिए एडी चोटी का जोर लगाने वाले आंदोलनकारी नेता राकेश्टिकेट ने बड़ा बयान दे दिया है उनका कहना है कि ऐसे तो भाजपा दोहजार चौबिस में भी जीत जाएगी क्योंकि देश का विपक्ष कमजोर है तो वहीं उन्होंने सरकार पर बेमानी का भी आरोप लगा दिया है दरसल किसान नेता राकेश्टिकेट लगातार भाजपा के खिलाफ आंदोलनकर रहे हैं लेकिन उनका असर चुनाओं के नतीजों पर दिखाई नहीं पड़ रहा है इसलिए उनका कहना है कि जूटों और बेमानी से सरकार बन रही है आम जन्मानस, किसानों, मजदूरों से बीजेपी सरकार छल कर रही है राजनेतिक दलों की तरह किसान संगठनों को भी तोड़ने की साजिश सरकार कर रही है उन्होंने ये भी कह दिया कि BJP वाले कोई भी चुनाव जीत सकते हैं ये लोग 2024 में भी चुनाव जीत जाएंगे क्योंकि देश में कोई भी विपक्षी दल नहीं है सुनिये क्या कुछ उन्होंने इस मामले पर बात करते हुए कहा अगरा तरगेट प्रेस है पेम अन्हीं जब होगी तो कोई असर नीपुड़े इनी का अलक्षान कमिशन है इनी की कोट कचेरी एनी कही अधिकारी इस अब सब इनी कही है ओधने तो वही टिकेट में विपक्ष पर भी सवाल खुले है राकेश टिकैट ने केंद्र और राजी की नीतियों की आलोचना के साथ ही विपक्ष को भी बेहत कमजोर बताया है। लेकिन आकड़े जो आए वो उनके विपरीत रहे। यहाँ तक कि लखीमपुर में जो राजनीती विपक्ष के द्वारा की गई जो किसान नेताओं ने राजनीती की उसका भी कोई असर दिखाई नहीं पड़ा। ना ही विधान सभा चुनाओं में और ना ही उप चुनाओं में जहाँ गोला से अमनगीरी अपने पिता की सीट फिर से जीत कर आगे। अब जब इसी को लेकर राकेश टिकेश से सवाल पूछा गया तो उन्होंने ये जवाब दिया। अब जब आंदोलंग का कोई असर नहीं दिखाई दे रहा है जनता पर तो वौकलाहत में नेता सरकारी एजन्सियों और चुनाओं आयोग पर सवाल खड़े कर रहे हैं। और अभी कुछ तिन पहले चुनाओं आयोग ने ऐसे ही लोगों को जम कर फटका रहा था। बेरहाल इस खबर को लेकर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा।